तो दोस्तों आज हम सिखाने वाले हैं किसी भी साइज़ की बेल्ट की कटिंग। तो दोस्तों हमें यहाँ पर ज़रूरत पड़ने वाली है बेल्ट रोल जो डेढ़ इंच का है, टेप, कैंची और पेन। सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पर लेफ़्ट साइड का बेल्ट कटिंग करेंगे। यहाँ पर सबसे पहले रखना है दो इंच जो हम कमर के पास एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हैं। उसके बाद मान लो हम यहाँ पर तीस इंच कमर का बेल्ट कटिंग करेंगे तो तीस का हाफ करेंगे, हम हाफ लेंगे यहाँ पर, यहाँ से इस निशान से, तो तीस का हाफ होगा पंद्रह इंच। तो हमें यहाँ पर पंद्रह इंच पे निशान लगाना है। उसके बाद यहाँ पर ढाई इंच जो बेल्ट यहाँ पर निकला रहता है उसके लिए ये ढाई इंच और यहाँ पर साढ़े चार इंच। ये दोस्तों हमने यहाँ पर दो इंच यहाँ पर निशान लगाया हुआ है जो हम कमर के पास एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हैं। आप चाहे तो ढाई इंच यदि एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हो तो यहाँ पर ढाई इंच रखेंगे और यहाँ से यहाँ, सॉरी यहाँ से यहाँ कमर का हाफ रखेंगे। आप किसी भी साइज़ का कमर हो उसका हाफ करेंगे यहाँ से यहाँ। उसके बाद यहाँ से यहाँ ढाई इंच रखेंगे और यहाँ से यहाँ साढ़े चार इंच। ये जो दोनों है ढाई इंच है और ये साढ़े चार इंच किसी भी साइज़ का बेल्ट है जब कटिंग करेंगे तो ये चेंज नहीं होगा, ये ढाई इंच ही रहेगा और ये साढ़े चार इंच ही रहेगा। उसके बाद यहाँ पर इसको कर देंगे कटिंग और यहाँ पर इसको कोना बना लेना है यहाँ इस तरह से। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर लूप के लिए निशान लगाएंगे। यहाँ से हम डेढ़ इंच पे निशान लगाएंगे इस तरह से, और इधर से यहाँ पर हम चार इंच पे निशान लगाएंगे। ये दोस्तों यहाँ से यहाँ जब चार इंच पे मैं यहाँ पर तीस इंच कमर है तो चार इंच का निशान लगा रहा हूँ। यदि कमर जित जैसा जैसा बढ़ते जाएगा वो ऐसा वैसा ये यहाँ तक साढ़े चार इंच तक भी आप यहाँ पर निशान लगा सकते हो ये लूप के लिए। और उसके बाद यहाँ से यहाँ हाफ करेंगे तो ये आ रहा है सवा नौ इंच, तो सवा नौ का हाफ करेंगे तो ये लगभग साढ़े चार इंच और एक सूत। ये इस तरह से हमारा तीन लूप हो गया। ये भी एक लूप है, ये भी लूप है और ये भी लूप के लिए, तो यहाँ पर हमारा तीन लूप लग गया लेफ्ट साइड में। इसके बाद हमें राइट साइड का बेल्ट कटिंग करना है। बेल्ट को इस तरह से बराबर रखेंगे।
और यहाँ से ये हमारा ये सीधा निशान इसको यहाँ से करेंगे, इसको भी यहाँ से और ये इसको भी यहाँ से, यहाँ से भी इसको इस तरह से करेंगे और ये हमारा यहाँ से भी इसको इस तरह से करेंगे। और यहाँ से हम ढाई इंच यहाँ पर लेफ़्ट साइड के लिए निशान लगाए हैं, तो हम यहाँ पर राइट साइड के लिए यहाँ पर लगभग पौने दो इंच या डेढ़ इंच पे यहाँ पर निशान लगाएंगे और इसको कर लेंगे कटिंग। यहाँ पर इसको तिकोन बना लेना है। ये हमारा सिला हुआ पैंट है दोस्तों। तो इसमें मैं बताऊंगा कि मैंने कहाँ कहाँ पर कौन कौन सा निशान लगाया हुआ है। तो सबसे पहले यहाँ देखिए दोस्तों, मैंने दो इंच पे निशान लगाया था क्योंकि मैं यहाँ पर एक्स्ट्रा मार्जिन दो इंच लेता हूँ। तो ये जो दो इंच है ये ये देखिए दोस्तों, ये हमारा सीट जुड़ा है, उसके बाद ये एक्स्ट्रा दो इंच मुड़ा हुआ है, वो निशान है। उसके बाद मैंने दोस्तों यहाँ से यहाँ जितना मैंने कमर लिया है उसका हाफ किया हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ से ये यहाँ से यहाँ कमर का हाफ होता है, हाफ लगता है। तो मैंने इसी को यहाँ से यहाँ से यहाँ हाफ यहाँ पर निशान लगाया हुआ है पंद्रह इंच। मैंने कमर तीस इंच लिया हुआ है तो यहाँ पर मैंने तीस का हाफ लिया हुआ है पंद्रह इंच। उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ से यहाँ मैंने ढाई इंच लिया हुआ है। तो यहाँ से ये जो बेल्ट निकला हुआ है ये ढाई इंच है दोस्तों, यहाँ पर ढाई इंच रहता है। चाहे किसी भी साइज़ का पैंट हो, आपको इसको चेंज नहीं करना है। या जैसे किसी बच्चे का हो तो आप इसको थोड़ा सा कम कर सकते हैं, दो सूत कम कर सकते हैं। उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये हुक लगा हुआ है और ये फोल्ड हुआ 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 है। तो मैंने यहाँ से यहाँ साढ़े चार इंच लिया हुआ है। तो इस तरह से फोल्ड करते हैं और यहाँ पर दो हुक लगाते हैं। तो मैंने यहाँ पर हुक लगाने के लिए, फोल्ड करने के लिए साढ़े चार इंच लिया हुआ है। उसके बाद देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर लूप का निशान लगा लगाया हुआ है, एक दो तीन, तीन लूप लगाया हुआ है। तो ये देखिए दोस्तों, ये पैंट में भी तीन लूप लगा हुआ है। तो एक लूप दोस्तों यहाँ से यहाँ मैंने डेढ़ इंच लिया हुआ है। तो यहाँ से यहाँ डेढ़ इंच जो लूप लगता है ये इसके लिए है। उसके बाद देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ से यहाँ साढ़े सॉरी चार इंच यहाँ पर लूप के लिए लिया हुआ है, ये अंदर की तरफ। तो ये जो यहाँ से यहाँ जो लूप लगता है उसके लिए चार इंच रहता है। ये दोस्तों जैसे जैसे कमर बड़ा होता जाएगा, छत्तीस अड़तीस या पैंतीस से आगे रहेगा, चौंतीस से आगे रहेगा, तो ये अपने हिसाब से आप ले सकते हो, चार इंच या सवा चार या साढ़े चार तक ले सकते हो इसको। उसके बाद देखिए दोस्तों, मैंने दोनों का सेंटर किया और यहाँ पर लूप के लिए निशान लगाया हुआ है। तो ये देखिए दोनों का सेंटर, ये हमारा सेंटर लूप आएगा दोस्तों। इस तरह से हम आ, लूप को इसमें अटैच करते हैं। मैंने यहाँ पर सेंटर में भी यहाँ पर लूप के लिए निशान लगाया हुआ है।
इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर राइट साइड का, ये राइट साइड का बेल्ट है, तो राइट साइड का बेल्ट का भी इसी तरह से सेम है दोस्तों। ये हमारा दो इंच जो एक्स्ट्रा लिए हैं, ये ये है दो इंच, और यहाँ से यहाँ हमने कमर का हाफ लिया हुआ है, तो ये हाफ हो गया हम हमारा कमर का, यहाँ से यहाँ, यहाँ तक, यहाँ तक हुआ है दोस्तों, जहाँ पर हमने हुक लगाया हुआ है यहाँ तक। उसके बाद मैंने लिया हुआ है दोस्तों यहाँ से यहाँ पौने दो, दो इंच, तो ये जो हमारा फ्लाई के पास निकला हुआ है ये, ये हमारा, इसीलिए हम यहाँ पर दोस्तों एक्स्ट्रा लिया हुआ है यहाँ से पौने दो इंच। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने यहाँ से यहाँ मैंने लेफ्ट साइड में चार इंच लिया है, तो यहाँ से यहाँ राइट साइड में भी हमने चार इंच पे निशान लगाया हुआ है। ये देखिए दोस्तों ये भी लूप का है, ये भी लूप का है और ये भी लूप का निशान है। तो ये हमारा यहाँ से यहाँ चार इंच, तो यहाँ से यहाँ हम चार इंच पे लूप लगाए हैं। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ से यहाँ हमने लेफ्ट साइड में भी डेढ़ इंच पे लिया हुआ है और राइट साइड में यहाँ पर डेढ़ इंच पे, तो यहाँ पर ये सेम रहता है दोस्तों। ये देखिए इस तरह से दोनों लेफ्ट साइड और राइट साइड में दोनों तरफ सेम रहता है डेढ़ डेढ़ इंच पे। उसके बाद देखिए दोस्तों हमने सेंटर लिया हुआ है यहाँ से यहाँ लूप के लिए, तो ये हमारा राइट साइड का सेंटर का लूप है दोस्तों इस तरह से। तो इस तरह से दोस्तों आप किसी भी साइज का बेल्ट का कटिंग आप आसानी से कर सकते हैं।